नीतीश कुमार के सदन में दिए बयान पर तमाम लोग जो हैं वो लिपापोती कर रहे हैं, तमाम उनकी पार्टी के लोग, जदयू के, राजद के लोग लिपापोती कर रहे हैं। और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पत्नी यशोदा बेन पर भी बयान कसना शुरू कर दिया। यशोदा बेन को तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छोड़ दिया है। इस पर भाजपा की पैनलिस्ट हैं, मीडिया पैनलिस्ट हैं प्रीति शेखर, क्या कुछ कर रही हैं आपको सुनवाते हैं।
महिलाओं का अपमान करते करते अब जदयू एवं राजद के नेता अब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर आरोप लगाने लगे हैं, तो उन्हें जानकारी होनी चाहिए कि यशोदा बेन जी ने स्वयं अपनी इच्छा से देश हित के लिए नरेंद्र मोदी जी को समर्पित कर दिया और आज उसी का परिणाम है कि एक सक्षम नेतृत्व के द्वारा देश में कल्याणकारी योजनाएं चल रही हैं, लोग उन पर भरोसा करते हैं। लेकिन जो मोदी जी पर आरोप लगा रहे हैं उन्हें स्वयं अपने गिरेबां में झांक कर देखना चाहिए। अरे बात तो नीतीश जी की भी होती है, उनके परिवार की भी होती है और बात राष्ट्रीय जनता दल की बहू ऐश्वर्या जी की भी होती है कि राष्ट्रीय जनता दल के नेता जो नारी सम्मान का ढकोसला करते हैं वो अपने ही परिवार में अपनी बहू को न्याय नहीं दिला पाते हैं, उन्हें मानसिक प्रताड़ना का का शिकार बनाते हैं। ऐसे परिवार से bihar की बहनों को सम्मान की क्या अपेक्षा होगी। इसलिए मैं चेतावनी देती हूँ, मैं कहना चाहती हूँ हम जदयू के राष्ट्र एवं राजद के नेताओं से कि पहले आप अपने गिरेबां में झांक कर देख लें, तब आप दूसरों पर आरोप लगाने की सोचें।
तो आपने सुना, ये थी प्रीति शेखर। और जैसे ही कल जो है वो मांझी पर बयान आया, नीतीश कुमार ने बड़े एक तरह से कह लीजिए कि ओछी राजनीति की सदन में मांझी को, जो उनसे बड़े हैं सदन में, सबसे शायद बहुत ही वरिष्ठ सदस्य हैं सदन के, bihar विधानसभा के, उसमें उन्होंने जिस तरीके के शब्दों का उपयोग किया, उसमें कुंतल कृष्णा भाजपा के, दिखाते हैं आपको कि वो कुछ क्या कह रहे हैं नीतीश कुमार को।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने bihar विधानसभा के पटल पे पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी जी, जो कि शायद bihar की विधानसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य हैं, नीतीश कुमार जी से उम्र में भी ज्यादा बड़े हैं और संसदीय जीवन में भी ज्यादा बड़े हैं, उनके लिए जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया उससे तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि नीतीश कुमार जी अंदर से मानसिक रूप से दलित विरोधी हैं। और जनक चमार जी ने मुख्यमंत्री के कलीग रहते हुए, उनके कैबिनेट के साथी रहते हुए जो पीड़ा झेली, आज उसका वो उद्गार कर रहे हैं। जनक चमार जी ने तो अपने भारतीय जनता पार्टी के संस्कारों का निर्वहन करते हुए ये सोच करके एक वरिष्ठ के विषय में कुछ नहीं कहा कि शायद उनसे गलती हो गई होगी, पर अब तो मुख्यमंत्री जी बार बार दलित समुदाय के विषय में जिस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, उसके बाद तो कहीं कोई गुंजाइश ही नहीं बच जाती है। और जनक चमार जी की बात को और उनके सर्टिफिकेट को तो राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड और bihar की जनता को सीरियसली लेना ही होगा, क्योंकि जनक चमार जी न सिर्फ bihar में दलित समुदाय के एक स्थापित नेता हैं, अपितु भारतीय जनता पार्टी के मुख्य प्रवक्ता भी हैं, एक जिम्मेदार राजनीतिक पद पे भी हैं। इसीलिए उनकी बात को तो आपको सीरियसली लेना होगा। अगर आप उनकी बात सीरियसली नहीं ले रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप सिर्फ दलित विरोधी नहीं हैं, अपितु आप धीरे धीरे तानाशाह भी हो रहे हैं।
तो आपने देखा नीतीश कुमार को क्या कुछ कह रहे हैं कुंतल कृष्णन, समझा दिया बड़े अच्छे तरीके से कि बहुत ही वयोवृद्ध नेता हैं और ऐसी भाषा का प्रयोग नीतीश कुमार को शोभा नहीं देता है। अब देखना ये है कि ये जो राजनीति चली है वो कितने दिनों तक जारी रहती है, इस पर भी नजर रहेगी। आप बने रहिए हमारे साथ।